आज इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे मैरिज मेकिंग कॉम्बिनेशंस के बारे में। मैरिज हमेशा कहते हैं मेड इन हेवन होती है। हाँ, ये सत्य बात है। किसके साथ होगी इसके बारे में कोई जानकारी हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, पर कैसे होगी इन चीज़ों को कुछ देवता फील्ड्स के साथ हम कोरिलेट कर सकते हैं। मैरिज या कहें दो लोगों का मिलान। जैसे ही बात आती है मिलान की, हमेशा ध्यान जाना चाहिए आर्यमा पे। आर्यमा मिलाफत, दो लोगों को मिलवाने का काम करता है। फिर एक देवता फील्ड और आती है, वो आती है बाइंडर। बाइंडर मतलब जोड़ देता है। जैसे एक किताब के कुछ पन्नों को हम बाइंड कर देते हैं ना, वैसे ही बाइंडर ग्रह नक्षत्र को बोला जाता है। एस फोर का देवता है बाइंडर। और कहीं ना कहीं ये देवता धर्म और अधर्म की भावना के साथ भी रिलेट करता है। शादियों में भी देखा गया है कि ये क्या हमारे धर्म को फॉलो करेगी या करेगा, ऐसी भावना भी लोगों के बीच में या दिमाग में आती है। इसलिए एस फोर की एनर्जी भी यहाँ बहुत बड़ा मेजर रोल प्ले करती है। फिर एक भावना आती है इनसाइट्स की। इनसाइट्स हम इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि एक अवेकनिंग हो जाती है अंदर से। कई बार रिश्तों के अंदर ना ये एक मैजिकल फीलिंग होती है। ये मैजिकल फीलिंग क्रिएट होती है ईस्ट के पाँच नंबर के देवता सूर्य से होती है। कभी भी हम किसी से मुलाकात करते हैं, एक मैजिक क्रिएट हो जाता है अंदर में। वो मैजिक कहीं ना कहीं सूर्य की वजह से होता है और सूर्य ही एक ऐसा स्टार है जिसके रिवॉल्विंग में सारे प्लैनेट्स घूम रहे हैं, इर्द गिर्द घूम रहे हैं ना। तो कभी भी अगर किसी प्रॉपर्टी का सूर्य डिस्टर्ब होगा तो वो जो अवेकन कर देता है, अंदर से एक इंसाइट दे देता है, अंदर से एक मैजिक क्रिएट कर देता है, वो चीज़ें थोड़ी सी कम हो जाती हैं। और सूर्य को सोशल कनेक्शन के साथ भी जोड़ा गया है, तो सोशल कनेक्टिविटी भी कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हो जाती है, लोगों का जुड़ाव एक दूसरे के साथ ख़त्म हो जाता है। आर्यमा मिलान का काम करता है और सूर्य उस मिलान के साथ कनेक्ट कर देता है। ये तीन एनर्जी फील्ड्स किसी भी भवन में हमें संतुलन में लानी ही होगी। एक शादी के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं ये तीनों एनर्जी फील्ड्स। इन्हें जहाँ तक हो सके बैलेंस के माध्यम से नहीं, हटा के ही क्लियर करिए। किसी जगह पे आपको शादी का कोई केस आया है तो इन तीनों एनर्जी फील्ड्स पे कोई भी एक्टिविटी हो रही है तो उसको मूवमेंट दे दीजिए, उसको रिमूव कर दीजिए वहाँ से। इसके अलावा देवता, स्प्रिंग्स, कॉइन्स, इनका उपयोग करके इन्हें एनर्जाइज किया जा सकता है। अब चार सहायक एनर्जीज भी हैं। ये तीन प्रमुख एनर्जीज हैं और चार सहायक एनर्जी है।
चारों सहायक एनर्जी में सबसे पहली एनर्जी आती है अदिति की। अदिति एक्चुअल में केयर टेकर है। किसी भी व्यक्ति के साथ जब आप जुड़ते हैं और शादी का जब संबंध की बात आती है तो व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से हमेशा एक केयर की भावना की अपेक्षा करता है कि क्या वो मेरी केयर करेगा या करेगी। तो ये जो भावना केयर टेकिंग की है, ये अदिति की है। फिर एक भावना आती है भृश की। भृश ई सेवन का देवता। अब तक तो याद काफ़ी सारे देवता हो ही गए होंगे। तो भृश दिमाग में चलने वाला मंथन। कभी भी हम जब भी रिश्ता फाइनल करने जाते हैं या रिश्ता कभी भी जब भी फाइनल होता है तो हमारी खोज खत्म हो जाती है, हमारे दिमाग में चलने वाली सारी तरंगों को विराम मिल जाता है। तो भृश, इसे भी एक बार देखिए कि वहाँ क्या एक्टिविटी चल रही है।
फिर एक भावना आती है हमारे बराबरी की। क्या ये परिवार हमारे बराबरी का है? बराबरी, कद या समाज के अंदर एक मुकाम, ये सब पितरों के वजह से ही तो होता है। तो पितृ देवता डब्ल्यू वन का जो देवता है, अगर डिस्टर्ब होगा तो संबंध में व्यक्ति ये सोचेगा कि ये हमारे मुकाबले का, ये हमारे कद का या ये हमारे अनुकूल रिश्ता नहीं है। ये रिश्ते का गठजोड़ भी ना काफ़ी मैजिकल होता है। स्पेशली जब रिश्ता कराने की बात होती है, पितृ एनर्जी फ़ील्ड के ऊपर आपका ध्यान जाना चाहिए। फिर बात आती है समाज में चलने वाली कुछ बातें। ये समाज में चलने वाली कुछ बातों को ना कई बार मैं ऐसे भी लेता हूँ कि कोई किसी व्यक्ति की निंदा करता है या प्रशंसा करता है। अगर निंदक ज़्यादा हो जाते हैं समाज में, तब भी रिश्तों में काफ़ी अड़चने आती हैं। निंदक या मान लीजिए ऐसी एक बात किसी के कान में बोलना जो कानाफूसी भी कहलाती है या किसी के बारे में चुगली करना भी कहलाती है, तो असुर देवता फ़ील्ड डब्ल्यू सिक्स का असुर। असुर की अगर एनर्जी फ़ील्ड डिस्टर्ब होगी तो उस परिवार के बारे में जो लोग बात करेंगे वो उनके हित में नहीं होगी और कहीं ना कहीं समाज में नाम खराब कर रहे होंगे। तो ये कुछ बातों का ध्यान रखेंगे। इन देवताओं को, ये जो चार कॉम्बिनेशंस के मैंने देवता बताए हैं, इन देवताओं के ऊपर एनर्जी किस तरीके की है, इनमें क्या एक्टिविटी चल रही है, इनको बैलेंस करेंगे तो बहुत जल्दी एक परिवार का रिश्ता दूसरे परिवार के साथ जुड़ जाएगा।
और इसी के बारे में और ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो तेरह दिसंबर को एक ऑनलाइन कोर्स हो रहा है, उसमें इन्हीं 45 शक्तियों के और कॉम्बिनेशंस को समझना हो तो ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक को फॉलो कर लीजिए या ऑफिस में इस नंबर पर कॉल करके आप अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।